भारत की आजादी के 75 साल आज हम उत्सफ के रूप में मना रहे हैं इस बेश कीमती आजादी को पाने में लाखों सेनानियों को प्रेरित किया नेताजी सुभास चंद्र बोस ने क्या अमीर, क्या घरीब हर भारतिये के दिल में नेताजी ने ऐसी आग प्रज्वलित की जिसने नकेवल भारत को स्वतंत्र किया बल्कि ब्रिटिश समराजी की नीव को ध्वस्त कर दिया नेताजी ने आजाद हिंद फौज को दुनिया की सबसे शक्तिशाली फौज से लड़ने का साहस दिया राश्ट्रिय ध्वज भैर आया नेताजी सुभाष चंद्रबोस के बेमिसाल योगदान को उनके अदम में साहस भरे प्रेरग जीवन को समय के साथ उस तरह याद नहीं किया गया जिसके वो हक्तार थे वर्ष 2014 में जब श्री नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बने उन्होंने नेताजी के जीवन और संदेश नई पीढ़ी तक प्रभावी तरीके से पहुँचाने के लिए संकल्प बद्ध प्रयास किये उनके निप्रित्व में भारत सरकार ने नेताजी के परिवार के सदस्यों को सम्मानित किया नेताजी के अंडमान निकुबार की एतिहासिक यात्रा के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्षि में अंड़मान स्थित हैवलोक द्वीब को स्वराज, नील द्वीब को शहीद और रौस द्वीब को नेताजी सुभाश चंद्रबोस द्वीब का नाम दिया लाल किले में नेताजी को समर्पित संग्रहाले और कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलोभी भारत गैलरी बनाई नेता जी के शौर्य और पराक्रम भरी जीवन गाथा से जन जन को जोड़ने के लिए उनके जन दिवस 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णे लिया इसी कड़ी में नेता जी की 125. जयंती पर प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी द्वारा इंडिया गेट पर नेता जी के होलोग्राम प्रतिमा की स्थापना की गई आज उसी स्थान पर ग्रेनाइट से बनी नेता जी सभास चंदर बोस की प्रतिमा का अनावरन हो रहा है जो भारत की सबसे उची अखंड प्रतिमाओं में से एक है ये प्रतिमा आज़ादी के महानायक को कृतग्य राष्ट्र की स्रधान्जली है नेताजी सुभाज की ये प्रतिमा हमारी लोकतांत्रिक संस्ताव हमारे पीडियों राष्ट्री ये करतव्य का बोत कराएगी आने वाली पीडियों को बर्तमान पीडी को निननतर प्रिनेना देती रहे आईए दिल्ली के इंडिया गेट पर देखिये 27 फीट उंची 6 फीट चोड़ी नेताजी सुभास चंद्रबोस की भव्व्य प्रतिमा ये स्थान जो वर्षों से रिक्त पड़ा था आज आजादी के संदेश से आबाद है तेलंगाना से 1665 किलोमीटर का सफर तैकर 280 मेट्रिक टन ग्रेनाइट सिल्ली दिल्ली पहुची इसे लाना भी एक चुनोती थी जिसके लिए 140 पहियों वाली 100 फीट लंबी गाड़ी बनाई गई प्रख्यात मूर्तिकार श्री अरुन योगी राज ने इसे आकार दिया शिल्पकारूं की टीम ने इसे 26,000 घंटों तक अपने श्रम से सीचा और हमें दिया नेता जी को नमन करने और कृतग्यता प्रकट करने का अवसर देश के लिए जीने मरने की हमेशा प्रेरना देती रहेगी ये प्रतिमा